स्वामी ओम जो की एक धोंगी बाबा है अपनी घटिया करतुतों की वज़े से घर से बाहर निकाल दिया गया है स्वामी ओम ने बानी पर पेशा फिकने के कारण सल्मान खान ने बिग बॉस के साथ मिलकर ये फैसला लिया है कि स्वामी ओम और प्रियंक का जगा इन दोनों को वो बिग बॉस के फिनाले में नहीं बुलाने वाले लेकिन जब ये बात स्वामी ओम को पता चली तब उसने कैमेरे के सामने ये धमकी दी है कि अगर उसको फिनाले में नहीं बुलाया गया तो वो फिनाले नहीं होने देगा अभी हम सभी को ये पता है कि स्वामी ओम का दिमागी संतुलन बिगड चुका है जिसकी वज़े से वो ऐसी बाते कर रहा है बिग बॉस का फिनाले होने के लिए अभी सिफ दो हफ़ते बचे है और स्वामी ओम ये कह रहा है कि अगर दो हफ़ते में उसे नहीं बुलाया गया तब वो बिग बॉस सीजन 10 का फिनाले नहीं होने देगा अभी इस बात में कितना सच है और कितना जूट ये जानने के लिए हमें दो हफ़ते इंतजार करना पड़ेगा आप सबको क्या लगता है क्या डोंगी बाबा सच में भी बॉस का फिनाले नहीं होने देगा या फिर हमेशा की तरह वो सिफ खोकली धमकिया दे रहा है अपनी राए हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए और ऐसी ही अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तन्यवाद तन्यवाद